तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आदित्य आनंद, स्वागत करता हूं आप सभी का Designing Mantra में। और आज के इस वीडियो में मैं आपको इन्फोसिस स्प्रिंग बोर्ड के एक ऐसे प्रोग्राम के बारे में बताने जा रहा हूं जिसके अंदर आपको 13 प्लस कोर्सेज बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड की जा रही है। साथ ही साथ इन सारे कोर्सेज को कंप्लीट करके आपको बिल्कुल फ्री में सर्टिफिकेट भी प्रोवाइड की जाएगी। इसी के साथ मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से मुझे यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ पाँच मिनट में सर्टिफिकेट प्रोवाइड कर दी गई। मैंने कोर्सेज को किस तरीके से यहाँ पर किया कि मुझे सिर्फ और सिर्फ पाँच मिनट में यहाँ पर इन्फोसिस की सर्टिफिकेट प्रोवाइड कर दी गई। साथ ही मैं आपको आगे अपनी सर्टिफिकेट भी दिखाऊंगा, ये भी बताऊंगा कि किस तरीके से आप इस कोर्स को कर सकते हो और यहाँ पर सर्टिफिकेट ले सकते हो। इस कोर्स के अंदर आपको कई सारी चीजें सिखाई जाएंगी जो जरूरी स्किल्स है आज के समय में, डिमांडिंग स्किल्स है, जैसे Java प्रोग्रामर के बारे में बताया जाएगा, Java डेवलपर के बारे में बताया जाएगा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, डाटा साइंटिस्ट और भी कई सारे कोर्सेज आपको इसके अंदर करने को मिल जाएंगी। तो इन सारी चीज़ों को बताने के लिए सीधे चलते हैं अपने लैपटॉप स्क्रीन की तरफ, लेकिन उससे पहले यहाँ पर एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को जरूर लाइक करें। तो दोस्तों हम लोग यहाँ पर इन्फोसिस स्प्रिंग बोर्ड के ऑफिशियल साइट पर पहुंच चुके हैं, जिसके लिंक मैंने आपको यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड कर रखा है। तो सबसे पहला काम आपको यहाँ पर यही करना है कि आपको जो लॉगिन का यहाँ पर बटन दिख रहा है इस पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप देखेंगे कुछ इस तरह का डैशबोर्ड ओपन होगा जिसमें आपको अपना ईमेल या फिर पासवर्ड देकर के यहाँ पर आपको लॉगिन कर लेना है। अगर आप न्यू यूजर हैं तो आपको यहाँ पर गूगल के साथ भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं या सिंपली रजिस्टर नाउ के बटन पर जाकर के यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पर फर्स्ट नेम होगा, लास्ट नेम होगा, जो नाम आप यहाँ पर डालिएगा वही आपके यहाँ पर सर्टिफिकेट में प्रिंट होकर आएगा। साथ ही साथ आपको यहाँ पर पासवर्ड जनरेट करना है, कंफर्म पासवर्ड करना है, उसके बाद आपको यहाँ पर रजिस्टर कर लेना है। तो सिंपली रजिस्ट्रेशन या फिर लॉगिन करने के बाद कुछ इस तरह का डैशबोर्ड खुलकर सामने आएगा, जहां आपको सर्च बार दिख रहा है। सर्च बार में जाकर के आपको सिंपली क्या करना है, सर्च पे जाकर के क्लिक करना है। ये जो सर्च का आइकॉन आप देख रहे हैं यहाँ पर आपको जाकर के सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पर आपके सामने कई सारे कोर्सेज आ जाएंगे। आप देख सकते हैं फिल्टर्स में यहाँ पर कोर्सेज में बारह हज़ार तीन सौ दस कोर्सेज है, लेकिन आज मैं जिस कोर्सेज की बात कर रहा हूँ वो सारे फ्री है और साथ ही साथ वहाँ पर आपको सर्टिफिकेट भी दिया जा रहा है। तो यहाँ पर थर्टीन कोर्स में ही सर्टिफिकेट मिलने वाला है जो कि बिल्कुल फ्री है। तो आपको कोर्सेज में जाकर के अनटिक कर देना और यहाँ पर आपको क्या करना है, सर्टिफिकेशन में जाकर के क्लिक कर देना। आप देखेंगे कंटेंट टाइप में आप जब जाएंगे तो यहाँ पर आपको सर्टिफिकेशन का भी ऑप्शन मिल रहा है, तो आपको सिंपली सर्टिफिकेशन पर यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको बहुत सारे कोर्सेज मिल जाएंगे। लगभग थर्टीन रिजल्ट यहाँ पर दिखा रहा है, थर्टीन Free Courses के बारे में दिखा रहा है। जैसे यहाँ पर कुछ कोर्सेज पहले भी लॉन्च कर दिए गए और कुछ को इस महीने भी किया गया है। आप देख सकते हैं कुछ कोर्सेज दिसंबर टू थाउजेंड ट्वेंटी वन के, अक्टूबर टू थाउजेंड ट्वेंटी वन के हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको सर्टिफिकेट कैसे मिलेगा, मैं आपको सीधे वो टॉपिक पर जाता हूँ और सीधे मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ। जैसे मैं यहाँ पर किसी भी कोर्स को सिलेक्ट करता हूँ, जैसे आपको अगर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस प्रीमियर certification चाहिए या फिर citizen data science using Python certificate चाहिए, उसके बाद यहाँ पर और भी कई सारे कोर्सेज आपको देखने को मिल जाएंगे। डाटा साइंस फाउंडेशन सर्टिफिकेट है, उसके बाद नीचे जाने के बाद आपको associate in IT foundation skills Python के बारे में मिलेगा, associate IT foundation skills Java के बारे में मिलेगा। तो यहाँ पर हम लोग इस कोर्स को सेलेक्ट करते हैं जो कि associate in IT foundation skills Java की है। तो आपको सिंपली इस कोर्स पर जाके सेलेक्ट कर लेना। ये सारे कोर्सेज बिगिनर लेवल की हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, जैसे आप अंदर जाएंगे यहाँ पर आपको मार्क एज कंप्लीट का ऑप्शन दिख रहा है, आपको यहाँ पर मार्क एज कंप्लीट कर देना। आप देख सकते हैं ये थ्री आवर के बिगिनर लेवल के जो बिल्कुल फ्री है। नाइन पॉइंट फाइव के स्टूडेंट अभी तक यहाँ पर इनरोल कर चुके हैं। साथ ही साथ यहाँ पर सर्टिफिकेशन भी इंक्लूड है इस कोर्स के अंदर। उसके बाद मार्क एज रीड आपने कर लिया, अब आपको एक बार इस पेज को यहाँ पर जाके रिफ्रेश कर लेना है। जैसे ही आप रिफ्रेश करेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपका व्यू सर्टिफिकेट का ऑप्शन आ गया है। सर्टिफिकेट कैसे डाउनलोड करना है मैं आपको आगे बताऊंगा, कैसे आपको देखना है, लेकिन उसके बाद मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूंगा प्री कंटेंट्स इस कोर्स के अंदर आपको क्या क्या चीज़ें पढ़ाई जाएंगी, तो एक बार इसे भी आप लोग जरूर देखिएगा। जैसे कि यहाँ पर प्रोग्रामिंग यूजिंग Java है, data structures and algorithm using Java है, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाली है। यहाँ पर सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग के बारे में, कॉन्सेप्ट के बारे में आपको बताया जा रहा है, software engineering and algorithm software development के बारे में आपको यहाँ पर बताया जा रहा है। तो अगर जरूरी है इन सारे कोर्सेज को करना, यहाँ पर ये सारे स्किल्स को सीखना भी आज के समय में बहुत ही जरूरी हो गया। तो साथ ही साथ आप सर्टिफिकेशन तो आपको मिलेगी ही मिलेगी, मैंने जैसा कि आपको बताया। उसके बाद आप इन सारे कोर्सेज को करके कुछ नए स्किल्स को भी सीख सकते हैं, जो कि आज के टाइम में बहुत ही डिमांडिंग स्किल्स है। उसके बाद अगर बात करें सर्टिफिकेशन आपको कैसे देखना है, तो आपको सिंपली व्यू सर्टिफिकेट पे जाकर के यहाँ पर क्लिक करना है और बिना कोई यहाँ पर टास्क को कंप्लीट किया आप देख सकते हैं यहाँ पर सर्टिफिकेट आ चुका है। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर इसे राइट क्लिक करके आपको इमेज को सेव कर लेना है। सेव करने के बाद कुछ इस तरह का आपको यहाँ पर सर्टिफिकेट दिखेगा, जिसमें कि लिखा होगा Infosys certificate of achievement, this certificate is awarded to Designing Mantra, जो भी मैंने नाम डाला था। उसके बाद for fully completion citizen data science using Python certificate, ये यहाँ पर कोर्स का नाम है, जिस कोर्स को आपने यहाँ पर सेलेक्ट किया, जिस कोर्स को आपने कंप्लीट की, कब आपको मिला उसका डेट नीचे दिखाया जाएगा। इसी के साथ आप नीचे जाकर के यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर जो सीनियर वाइस प्रेसिडेंट है उनका यहाँ पर सिग्नेचर भी मारा गया। उसके बाद यहाँ पर क्यूआर कोड भी दिया गया है, ताकि यहाँ पर जो लोग क्यूआर कोड को स्कैन करके भी पता लग सके कि आपने जो कोर्स किया, आपने जो सर्टिफिकेशन कोर्स किया है, ये सही में आपने किया है या नहीं किया है। तो इन सारे चीज़ों को मिलाकर देखा जाए तो यहाँ पर बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी आप लोगों के लिए निकल कर सामने आ रही है। इन सारे कोर्सेज को आप यहाँ पर बिल्कुल फ्री में कर सकते हैं। इसी के साथ मैंने आपको बताया यहाँ पर लगभग थर्टीन कोर्सेज, आप थर्टीन कोर्सेज को ऐसे भी यहाँ पर कंप्लीट कर सकते हैं। तो आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा, जो कोर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा उस कोर्स को आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। कई सारे कोर्सेज हैं, आप देख सकते हैं एंगुलर एसोसिएट डेवलपर के भी यहाँ पर कोर्सेज है, रिएक्ट एसोसिएट डेवलपर के भी यहाँ पर कोर्सेज मिल जाएंगे आपके। फिर आप व्यू मोर जैसे ही करेंगे यहाँ पर आपको और भी कई सारे Java डेवलपर सर्टिफिकेशन कोर्स भी आपको मिल जाएगा। ये सारे कोर्सेज जो कि बहुत अच्छी बात है, बिगनर लेवल के लिए बहुत ही अच्छे तरीके से आपको समझाया जाएगा। तो मेरे हिसाब से सर्टिफिकेशन के साथ साथ आपको इन सारी चीज़ों को सीखना भी चाहिए।
तो दोस्तों ये सारा सर्टिफिकेशन सिर्फ और सिर्फ उन्हीं स्टूडेंट के काम आने वाला है जो लोग इन सर्टिफिकेशन से रिलेटेड कोर्सेज किसी कॉलेज या यूनिवर्सिटी से कर रहे हो। फॉर एग्जांपल यहाँ पर अगर आप पाइथन की अपने यूनिवर्सिटीज़ में कोर्सेज को कर रहे हैं और आपको अगर पाइथन की थोड़ी बहुत नॉलेज है तो ये सर्टिफिकेशन आपके बहुत ही काम आएगा, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ सर्टिफिकेशन ले लेने से यहाँ पर आपका काम नहीं होने वाला है। आप कहीं भी आगे जाकर अगर इंटरव्यू में बैठोगे तो जो भी इंटरव्यूअर होंगे वो आपके सर्टिफिकेट को देखकर उससे रिलेटेड क्वेश्चन तो जरूर करेंगे, तो वहाँ पर आप फंस सकते हो। तो मेरे हिसाब से बेहतर यही रहेगा और मेरी सजेशन आपको यही रहेगी, इन सारे कोर्सेज के साथ साथ, इन सारे सर्टिफिकेशन को लेने के साथ साथ आपको ये सारे कोर्सेज को भी करने में ध्यान देना चाहिए, उसके बाद ही आपको ये सर्टिफिकेट लेनी चाहिए। हालांकि ये गलती यहाँ पर इन्फोसिस स्प्रिंग बोर्ड के साइट की तरफ से की जा रही है, जहाँ पर बिना कुछ की आपको सर्टिफिकेट प्रोवाइड की जा रही है। ऐसे ही एक और मैंने वीडियो बनाया था, वहाँ भी आपको पाँच मिनट में सर्टिफिकेट प्रोवाइड कर दी गई थी। यहाँ पर मैंने आपके लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर रखा है, चाहे तो आप और भी कई सारे वीडियोज़ यहाँ पर चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। इसी के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में।